राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा, झज्जर की बेटी को जल्द से जल्द मिले न्याय। सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने आज झज्जर में आयोजित सामाजिक कार्यक्रमों में शिरकत की। दीपेंद्र हुड्डा ने झज्जर की बेटी के परिवार से मिलकर शोक व्यक्त किया और उन्हें ढाढ़स बंधाया। उन्होंने फास्ट ट्रैक कोर्ट में मुकदमा चलाने और कठोर से कठोर सजा दिलाने की मांग करते हुए कहा कि ये अन्याय केवल एक परिवार के साथ नहीं, बल्कि पूरे समाज के साथ हुआ है और अन्याय न्याय तभी मिलेगा जब फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यमों से पीड़ित परिवार को जल्द से जल्द इंसाफ दिलाया जाएगा। उन्होंने कहा कि इंसाफ दिलाने के लिए वो हर स्तर पर आवाज़ उठाएंगे। इस दौरान पूर्व मंत्री और विधायक गीता भुक्कल भी मौजूद रही। उन्होंने गांव बिरधाना में सामुदायिक भवन का उद्घाटन किया और गांव बीटला में भारतीय नौसेना के शहीद अमित मान की प्रतिमा का अनावरण किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि भारतीय नौसेना के लड़ाकू जहाज आईएनएस ज्योति में तैनात वीर सैनिक अमित मान की शहादत पर प्रत्येक देशवासी को गर्व है। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने केएमपी एक्सप्रेसवे के साथ बनने वाले हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर का मुआवजा बढ़ाने की मांग को लेकर आंदोलनरत किसानों की मांगों का समर्थन किया और कहा कि जब मुख्यमंत्री ने मुआवजा बढ़ाने का आश्वासन दिया है तो उसे पूरा क्यों नहीं किया जा रहा है। इसके अलावा किसानों की जो मांगें केंद्र से संबंधित हैं, उन्हें पूरा करवाने के लिए हरियाणा की भाजपा सरकार केंद्र की भाजपा सरकार पर दबाव बनाए। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि किसानों की जमीन जाने के बाद उनकी आजीविका के लिए कुछ नहीं बचेगा, कम से कम इतना मुआवजा तो उन्हें मिलना चाहिए कि किसान परिवार के बच्चे अपना रोजगार कर सकें। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि सरकार की वादा खिलाफी से किसानों में भारी रोष है। सरकार के इस रवैये से किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं।